हरे कृष्णा, जय Shri Radhe, welcome back to my channel krishnaloveart। तो ये देखिए आज ये इस तरीके की ड्रेस हम गोपाल जी के लिए आज की इस वीडियो में बनाएंगे। यहाँ पर मैंने ये देखिए इस तरीके से बनाई है, धोती की ड्रेस है ये, और ये इसी के साथ इसमें नैपी भी अटैच आएगी जब आप इसको गोपाल जी को पहनाएंगे। देखिए इस तरीके से करके मैंने ये इस तरीके से पहनाई है। मैं आपको इसको बता रही हूँ कि किस तरीके से पहनाएंगे। तो यहाँ पर ये आगे की साइड में यहाँ पर मैंने ये टिच बटन लगाया है। आप वेलक्रो भी लगा सकते हैं, डोरी भी लगा सकते हैं, जो भी आपको कंफर्टेबल लगे आप बना करके तैयार कर सकते हैं। तो देखिए ये इस तरीके से मैंने पहना दी है गोपाल जी को। ये पीछे से इसकी इस तरीके से लुक आएगी और ये कैप मैंने बनाई है मैचिंग की। तो ये देखिए इस तरीके से ये पूरा फाइनल लुक गोपाल जी की ड्रेस का। बहुत ही सुंदर सी ड्रेस है और एकदम आसान तरीके से आप इसको फटाफट से बना करके तैयार कर लेंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। लेकिन शुरू करने से पहले गाइस आपने चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और वीडियो आपको पसंद आए, वीडियो अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर करके जाइएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ड्रेस और वीडियो कैसी लगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं हमने गोपाल जी की ये ब्यूटीफुल सी ड्रेस किस तरीके से बनाई है। तो यहाँ पर ये देखिए मैंने ये फैब्रिक ले लिया है, कॉटन का फैब्रिक है, थोड़ा प्रिंटेड है। अब इसकी मेज़रमेंट आपको दिखा देती हूँ दोनों साइड से। तो देखिए यहाँ इधर की साइड से ये पाँच इंच और इधर की साइड से भी ये पाँच इंच, दोनों साइड से मैंने स्क्वायर शेप में पाँच पाँच इंच की ये दो, अ, स्ट्रिप्स कट कर ली हैं। अब इनको देखिए एक साथ हमने इस तरीके से रखा और इस तरीके से किया, इनको एक फोल्ड किया हमने। और अब हम इसको इधर की साइड से कट लगाएंगे, यहाँ पर कटिंग कर देंगे थोड़ा सा कर्व शेप में, बिल्कुल थोड़ा थोड़ा सा गोलाई जिसमें आ जाए हमारी ड्रेस की, सिर्फ इतना ही हमें कट करना है नीचे से एक तरह से। ये सिर्फ जो हमारा कॉर्नर है उसको कट करके हमें निकाल देना है। तो इसमें हल्की सी ये देखिए इस तरीके से गोलाई शेप की आ जाएगी। अब हमें इसमें क्या करना है, ये देखिए जो हमारा ये स्ट्रिप आएगी एक, अब इसकी सीधी साइड आप देख लीजिए, सीधी साइड पे की साइड ही हम इसमें आगे की साइड इस पर फोल्ड करेंगे। और ये मैं पतली सी लेस ले रही हूँ, इसका मैं यहाँ पर लगाऊंगी नीचे की साइड। तो यहाँ यहाँ जो सर्कल वाला है हमारा हिस्सा, इस पर हमें आगे की साइड थोड़ा सा फोल्ड करके सिलाई लगा लेनी है।
तो यहाँ पे देखिए मैंने सिलाई लगा दी है दोनों स्ट्रिप पर, ये इस तरीके से आएगी। अभी देखिए अब इनको हम क्या करना है, दोनों को फिर से हम यहाँ पर एक दूसरे के इस तरीके से एक साथ रख देंगे। दोनों को साथ में ही हम इस तरीके से करके ऊपर से भी हम हल्का सा ये कॉर्नर कट करके निकाल देंगे, हल्के सी यहाँ से भी इसमें गोलाई शेप कर देंगे। तो अब हमें इसमें सिलाई लगानी है। सिलाई देखिए हम इस तरीके से लगाएंगे। पहले हम एक स्ट्रिप लेंगे, इसमें छोटी सी प्लेट्स इस तरीके से एक और ये दो, दो प्लेट हम इस तरीके से यहाँ से डालेंगे और फिर सेम इसी की साइड इस तरीके से दो प्लेट इस साइड डाल देंगे। तो दोनों ही हम सेम साइड डालेंगे, सामने सामने हमारी प्लेट्स हैं तो इस तरीके से शेप आएगी। चलिए कर लेते हैं। तो देखिए दोनों साइड में मैंने यहाँ पर प्लेट्स डाल दी हैं, दो दो प्लेट्स हमने दोनों साइड में डाली है और दोनों को साथ में हमने सिलाई लगा दी है। अब इसमें बीच में भी हमें यहाँ पर लगभग डेढ़ इंच तक हमें यहाँ पर सिलाई लगा करके इसको दोनों को साथ में ज्वाइन कर लेंगे। तो चलिए कर लेते हैं इतना भी हम। तो देखिए यहाँ पर सेंटर में भी हमने सिलाई लगा दी है। तो ये इस तरीके से देखिए कितनी सुंदर सी इसकी शेप आ गई है धोती की। अब ऊपर की साइड इस पर हमें चोली अटैच करेंगे पहले। तो देखिए चोली लगाने के लिए मैंने ये कि सीधी स्ट्रिप ले ली है, इसकी भी मेज़रमेंट आपको दिखा देती हूँ। देखिए जो इसकी मैंने यहाँ पर लेंथ ली है, लेंथ इसकी यहाँ पर ये देखिए पंद्रह इंच की मैंने इसकी लेंथ ले ली है, पंद्रह इंच की लंबाई और साढ़े तीन इंच की मैंने इसमें चौड़ाई रखी है इसकी स्ट्रिप की। तो अब हम क्या करेंगे, इसको इधर से थोड़ा सा फोल्ड करेंगे और इधर से थोड़ा सा फोल्ड करके दोनों को हिस्सों को इस तरीके से रख करके एक सीधी सिलाई इस पर हमें लगा लेनी है। तो चलिए इस पर भी एक सीधी सिलाई लगा करके तैयार कर लेते हैं इस स्ट्रिप को। देखिए इस तरीके से ये स्ट्रिप मैंने सीधी सिलाई इस पर लगा दी है। अब इस पर हम क्या करेंगे, आप चाहें तो इसको इस तरीके से भी प्लेन भी रहने दे सकते हैं, या फिर आप इस पर अगर लेस लगाना चाहें जो हमने ड्रेस में लगाई है नीचे की साइड धोती पे, वो भी आप इस पर लगा सकते हैं। इसमें मैं नीचे की साइड से यहाँ से स्टार्ट करके पूरे राउंड पर इस पर स्ट्रिप पर एक सिलाई लगा करके ये लेस भी अटैच कर दूँगी। तो चलिए कर लेते हैं इसको भी पहले।
तो यहाँ पर ये देखिए मैंने लेस अटैच कर दी है। लेस लगाने के बाद हम यहाँ दोनों को स्ट्रिप को इस तरीके से रखेंगे और ऊपर तक लगभग डेढ़ या दो इंच तक छोड़ करके हमें पूरी स्ट्रिप पर यहाँ पर एक सीधी सिलाई लगा करके इसको आपस में जोड़ लेना है। जोड़ने के बाद अब हम यहाँ अपने धोती लेंगे। धोती को हम इस तरीके से रखेंगे, बिल्कुल सेंटर पार्ट में लगा करके इसके साथ यहाँ पर भी सिलाई लगा कर इसको अटैच करेंगे। तो देखिए हमने यहाँ पर इस पर भी सिलाई लगा दी है, इसके साथ भी रख करके हमने एक सिलाई लगा दी है। अब इस पर हमें नेफा जोड़ लेना है। नेफा लगाने के लिए मैंने ये स्ट्रिप ले ली है, इसको बैक साइड पर रखेंगे। यहाँ पर इसकी ये सीधी साइड अंदर रहेगी और ये देखिए इस तरीके से सीधी साइड हमें अंदर रखनी है। इस तरीके से करके एक सीधी सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद इसको फोल्ड करके एक सिलाई इस तरीके से लगाएँ। चलिए कर लेते हैं इतना। देखिए इस पर भी सिलाई लगा दी है, ये नेफा भी हमने अटैच कर लिया है। बाकी आप इसके अंदर आप डोरी डालना चाहें तो फोल्ड करने से, सिलाई लगाने से पहले इसमें डोरी आप डाल दें। मैं इतने इस तरीके से ही रखी है। इसमें यहाँ पर मैं टिच बटन लगा करके इसको तैयार कर दूँगी। ड्रेस हमारी बन करके कंप्लीट ही हो गई है। ये देखिए यहाँ पर इस तरीके से पहनाएंगे गोपाल जी को तो बहुत ही सुंदर सी इसकी शेप आएगी, बहुत ही प्यारी इसकी लुक आएगी धोती ड्रेस की। साथ में इसमें नेपे भी अटैच आएगी। नेपे पहनाने की इसमें आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी गोपाल जी को। तो यहाँ पर ये इस तरीके से पहना करके तैयार कर लें। तो मैंने आपको गोपाल जी को इसको वीडियो के स्टार्टिंग में पहना करके भी दिखा दी है। बहुत ही सुंदर सी, बहुत ही प्यारी सी ड्रेस बन करके तैयार हुई है। बहुत ही जल्दी से बन जाएगी। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, अपने गोपाल जी के लिए ज़रूर बनाइए। तो I hope guys आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, गोपाल जी की ड्रेस भी आपको पसंद आई होगी। ड्रेस अगर अच्छी लगे, वीडियो अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। और इसके साथ की मैचिंग की कैप की मैं वीडियो आपको नेक्स्ट वीडियो जो अपलोड करूँगी उसमें बताऊँगी। वीडियो काफ़ी लेंथी हो जाती, इसलिए मैंने इसमें कैप की वीडियो नहीं डाली है। मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको कैप की कैप बनाना बताऊंगी। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।